Hello everyone, welcome to our YouTube channel Pop Your Dream. दोस्तों, हमारे माइंड में पॉपिंग को लेकर काफ़ी मिस नॉलेज या फिर मिसअंडरस्टैंडिंग है। जैसे कि पॉपिंग बहुत सारी दूसरी डांस स्टाइल्स के लिए अम्ब्रेला टर्म है। पॉपिंग बहुत सी डांस स्टाइल को मिलाकर बना है। टटिंग, वेविंग, एनिमेशन और भी दूसरी स्टाइल्स पॉपिंग के एलिमेंट्स हैं। और भी बहुत सारी बातें हैं जिनसे हमें मिसगाइड किया गया है। हाल ही में कुछ टाइम पहले पॉपिंग के लेजेंड और पॉपिंग डांस स्टाइल क्रिएट करने में भी जिनका हाथ है, poppin pete ने अपने instagram पर पॉपिंग को लेकर एक वीडियो शेयर किया, जिसमें उन्होंने पॉपिंग से जुड़े हुए बहुत बड़े मिथ को क्लियर किया। उनकी वीडियो आप खुद देखें। इस वीडियो को हमने आपके लिए हिंदी में डब किया है।
ठीक है, तो मैं इसे बहुत शॉर्ट में नहीं बता पाऊंगा, पर इसे ठीक से देखें। आप शायद कंफ्यूज हो रहे हैं या तो फिर आपके पास किसी तरह की गलत इंफॉर्मेशन है। पॉपिंग एक अम्ब्रेला टर्म नहीं है, वैसे ही जैसे लॉकिंग एक अम्ब्रेला टर्म नहीं है। आप समझ रहे हैं इसका मतलब? ठीक है, आप मुझे बताएं कि जब कोई कहता है कि मैं लॉकिंग डांस करता हूं, तब लॉकिंग डांस किसके अंडर में आता है, ब्रेकिंग किसके अंडर में आता है और क्रम्पिंग भी। आप कह सकते हैं कि ये हिप हॉप के रूप में है, तो इसका मतलब है कि पॉपिंग, जिसे आप एक अम्ब्रेला टर्म कहते हैं, वो हिप हॉप के अंडर में आता है, या फिर ये हिप हॉप के बराबर है दूसरी चीजों की तरह। <laughs> ये सब बहुत गड़बड़ चल रहा है। डांस, डांस स्टाइल और डांसिंग वो चीज है जो आपको कुछ बनाती है। अगर मैं एक डांसर हूँ और मुझे कोई पूछता है पीट आप कौन सा डांस स्टाइल करते हैं, तब मैं कहूंगा मैं पॉप करता हूँ, लॉक करता हूँ, वेव कर सकता हूँ। ये सब डांस स्टाइल्स या मूवमेंट्स हैं। तो फिर ऐसा क्यों है कि जब पॉपिंग की बात आती है तो यह एक स्टाइल नहीं होते हुए अम्ब्रेला टर्म बन जाती है? वेविंग, टर्निंग, स्टरिंग के लिए ये सारे डांस अलग अलग डांस स्टाइल्स हैं। मैं जो कह रहा हूं समझिए, हर एक डांस स्टाइल की खुद की फाउंडेशंस हैं, खुद की टेक्निक है, खुद के क्रिएटर्स हैं, खुद का समय और ओरिजिन भी है। जब पॉपिंग शुरू हुआ था तब ये डांस स्टाइल्स नहीं थे और कुछ डांस स्टाइल्स पॉपिंग से भी पहले शुरू हुए हैं। तो मेरे कहने का मतलब है कि हमें इसके खुद के स्वरूप में लाना होगा। किसी भी चीज को किसी दूसरी चीज से जोड़ना बंद कीजिए। अगर मैं एक डांसर के रूप में आपके पास आता हूं और कहूं आप कौन सा डांस स्टाइल करते हैं, तब आप अपनी डांस स्टाइल के नाम बताएं। अगर आप एक स्पेसिफिक डांस स्टाइल करते हैं तो आप कहें बिलोरिना, या कहें मैं एक कंटेम्प्रेरी डांसर हूं, या कहें मैं एक पॉपर हूं। इसका मतलब किसी अम्ब्रेला टर्म से नहीं, इसका मतलब ये है कि आप एक स्पेसिफिक डांस स्टाइल करते हैं। इसे हम मिलकर समझते हैं। मैं 42 साल से डांस कर रहा हूं और इस डांस को पॉपिंग के नाम से जाना जाता है। मेरा नाम poppin pete है और मैं एक स्पेसिफिक डांस स्टाइल करता हूं। समझ रहे हैं? इसे वेविंग, बुगलू, टेकिंग, स्ट्रटिंग, इन सब का नाम दिया जा रहा है। ये कॉमन सेंस है, कॉमन सेंस।
ठीक है, इन सब के लिए अम्ब्रेला टर्म है डांस। डांस है अम्ब्रेला टर्म। आप बोलना ही चाहते हैं तो स्पेसिफिक बोलिए, hip hop, street dance, contemporary, tap. पर पॉपिंग कभी भी अम्ब्रेला टर्म नहीं रहा है। हमें नहीं पता इसे बोलना किसने शुरू किया, पर हमें इसे खत्म करना है। आशा करता हूँ आपको समझ आया हो। मैं इस बारे में काफी बार बात कर चुका हूँ, पर मुझे यह फिर एक बार करना था।
तो दोस्तों, आशा करते हैं कि इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला हो। अगर आप Original Video देखना चाहते हैं तो उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। अगर हमारा कंटेंट आपको पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। आप कमेंट करके हमें ये भी बताएं कि आगे आप हमारे चैनल पर किस तरह की वीडियो देखना पसंद करेंगे।